Hello viewers, welcome to my YouTube channel योग करते समय आपको किन साफधनियों का ध्यान रखना चाहिए इस वीडियो में जानिए अगर आप इनका ध्यान नहीं रखेंगे तो आपको नुकसान हो सकता है योग फिटनिस का सबसे पॉपुलर माध्यम है लेकिन इसे करते समय कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए ऐसा नहीं होने पर योग से फाइदा होने की बज़ाए नुकसान हो सकता है तो चलिए जानते हैं इसके बारे में योग अभ्यास के दौरान ने पीए पानी योग के दौरान बोडी में गर्माहट आती है इस दौरान ठंडा पानी पीने से अलर्जी सर्दी जुखाम कफ जैसी तकलीफ हो सकती है योग के तुरंत बाद नहाएं योग करने से शरीर गरम हो जाता है इसलिए योग करने के एक घंटे बाद तक नहाएं नहीं सर्दी जुखाम बदंदर जैसी तकलीफ हो सकती है अगर आप योग करने के तुरंत बाद नहा लेते हैं तो खाने के तुरंत बाद योग नहें करें वज राशन को छोड़कर सभी योग और खाने के बीच कम से कम तीन घंटे का अंतरार रखें बहतर है कि खाली पेट योग करें योग हमेशा खुले और साव सुत्रे वातवरंड में करें योग हमेशा साव खुली जिगे में करना चाहिए प्राणायम तो हमेशा खुली जिगे में ही करना चाहिए जहां ताजी हवा मिलती हो योग करने से पहले शरी को तयार करें योग करने से पहले थोड़ा वाम अप कर लें इसके बाद प्राणायम करें और फिर योग करें आखिर में शव आशन जरूर करें एक्सपर्ट से सीख करी करें योग बगेर एक्सपर्ट से सीखें किताब पढ़ कर या सीड़ी देखकर योग करने से नुकसान हो सकता है दूसरों की देखा देखी भी योग ने करें सरल से कठिन exercise करें शुरुआत से ही कठिन आसन करने से आपको तकलीफ हो सकती है या पिर आप जल्दी ठक सकती हैं गलत पोज ने करें, इंस्ट्रक्टर द्वारा बताए अनुसार ही योग करें, गलत आसन करने से कमरदर घुटनों में तकलीफ या मसल्स में खिचाव हो सकता है, पीट घुटने या मसल्स की प्रावलम हो तो ने करें योग, पीट घुटने या मासपेशी से संबंदित कोई भी तकलीफ है, तो योग करने से पहले ट्रेनर से सलाथ जरूर लें, आसन बिचाकर अरांदाय कपड़े पहन करी योग करें, योग समतल जमीन पर आसन बिचाकर करें, मौसम के मताबिक ऐसे कपड़े पहने जो ने तो जादा टाइट हो, ने ही बहुत जादा धीले, योग करते समय जोएलरी, कड़े, हार वगेरा पहनने से योग आसन में दिक्कत होती है, और ये चीजें चोट भी पहुचा सकती है, तो दोस्तों, आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, योग करते समय आपको किन-किन साफदानियों का ध्यान रखना चाहिए, अगर आप को मेरे द्वारत दी गई ये जानकरी अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने प्रेजनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा, धन्यवाद